भक्ति, आस्था, विश्वास लेकर लोग भगवान के द्वार पर जाते हैं, मगर कोरोना के चलते लॉकडाउन में मंदिर के द्वार बंद पाते हैं। फिर भी भक्त मायूस नहीं लौटते, भगवान के द्वार पर अपनी हाजिरी लगा आते हैं। Aaj Ka Mudda समाचार चैनल आज खास पेशकश लेकर आया है खोली वाले बाबा मोहन राम द्वार से, जहां लाखों भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। मंदिर बंद है, मगर हजारों लोग आज भी मंदिर से प्रवेश द्वार पर जाकर मत्था टेक कर आते हैं। यह आस्था और विश्वास का अटूट संगम है जो खोली वाले बाबा मोहन राम के द्वार पर देखने को मिला, जहां हजारों भक्त आज भी अपने बाबा के द्वार पर जा रहे हैं। बाबा की दिव्य ज्योति के दर्शन नहीं हो पा रहे, जिसके चलते भक्तों में थोड़ा रोष तो है, मगर बाबा का द्वार है। अब चाहे बाबा मंदिर के द्वार से लौटा दें या अंदर बुला लें, ये बाबा मोहन राम के भक्त आज भी गर्मजोशी से बाबा के द्वार पर जाकर अपनी हाजिरी लगाते हैं और द्वार से ही बाबा का आशीर्वाद लेकर लौट जाते हैं। Aaj Ka Mudda के विशेष संवाददाता ने बाबा के द्वार जाकर भक्तों को दिव्य ज्योति के दर्शन के उद्देश्य से एक वीडियो भक्तों के लिए तैयार किया। बाबा की महिमा अपरंपार है, बाबा की लीला अपरंपार है। सदियों से राजस्थान स्थित खोली में बाबा के दिव्य अखंड ज्योत पहाड़ पर जल रही है, जो अविश्वसनीय और अकल्पनीय। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
हम इस समय आ पहुंचे हैं काली खोली बाबा मोहन राम के मंदिर, मिलकपुर गुजर। और ये राजस्थान का वो इलाका है जहां बेहद अटूट आस्था का रिश्ता इस बाबा के पवित्र दरबार से जुड़ा हुआ है। यहाँ से एक कहान श्रद्धालुओं की एक मुख से एक वाणी निकलती है, बाबा तेरी ऊंची चढ़ाई पहले खूब चढ़ाती है, वहाँ पकड़ के बाबा तू श्रद्धा भाव से अपने पास बुलाता है। और मैं यहाँ आपको मोहन राम बाबा काली खोली मंदिर के आज वो चीज़ आपको रूबरू कराऊंगा जो यहाँ लॉकडाउन के दौरान से यह मंदिर श्रद्धालुओं के लिए बिल्कुल बंद कर दिया गया। और यहाँ मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर पुलिस भी मुस्तैद है कि यहाँ पर श्रद्धालुओं की एक अटूट श्रद्धा है, तो यहाँ कोई जोर ज़बरदस्ती ना करे। इनसे भी जान लेते हैं। आप यहाँ सुरक्षा व्यवस्था में लगे हुए हैं?
हाँ जी, सुरक्षा व्यवस्था में लगा हुआ हूँ।
कब से?
एक एक महीने के लिए लग, लगते हैं हम।
अच्छा, ये एक महीना के लिए लगे हुए हैं। और मैं बाबा के मंदिर में प्रवेश कर रहा कर गया हूँ। और ये बड़ा पवित्र बाबा मोहन राम का स्थान है। और यहाँ मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा, बड़ा सुंदर रमणीक स्थल है और बड़ा श्रद्धा का एक अटूट स्थान है। ये बाबा मोहन राम का ज्योति जल रही है।
और यहाँ पर ये अखंड जोत जल रही है बाबा मोहन राम की और इस श्रद्धा से जुड़ी हुई बहुत ही बड़ी प्राचीन बातें हैं। और यहाँ ये भी खड़े हैं, इनसे जानना चाहेंगे कि क्या आप यहाँ बाबा मोहन राम के मंदिर से जुड़े हुए हैं?
बिल्कुल मंदिर से जुड़े हुए हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुखवीर है।
अच्छा जी, यहाँ की क्या आस्था है, मेन आस्था क्या है?
यहाँ की जो बाबा के सच्चे मन से श्रद्धालु जो आते हैं, सच्चे मन से जो दाते हैं इसको, उनकी हर मनोकामना पूर्ण होती है।
ये अखंड ज्योति कितने पुराने समय से चल रही है, कुछ इसकी संक्षिप्त में?
ये मेरे याद में जब से मैं देख रहा हूँ उससे पहले से जुलती हुई है।
अच्छा अच्छा, यहाँ बाबा की कोई मूर्ति वगैरह?
नहीं, बाबा के यहाँ गुफा है, ये गुफा और ज्योति की ही पूजा है।
अच्छा, ये गुफा है बाबा की।
हाँ, गुफा है बाबा।
मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये बाबा मोहन राम की गुफा है और इस गुफा के द्वार पर ये निराकार ज्योति है, अखंड ज्योति है। कितने लंबे समय से ये ज्योति जल रही है ये तो श्रद्धालुओं को खुद नहीं पता। वो एक ही चीज़ कहते हैं कि हमने जब से होश संभाला है इस बाबा की गद्दी पे हमने नतमस्तक किया है, या हमारे पूर्वजों ने जब से नतमस्तक किया है तो वो भी बताते आए हैं कि हमने भी जलती हुई देखी है। और यहाँ एक बार और मैं पूछना चाहूँगा, यहाँ लगभग कितने श्रद्धालु आते होंगे प्रतिदिन?
यहाँ प्रतिदिन अगर खुला हुआ रहता है तो लगभग लगभग बीस से तीस हज़ार के हेरफेर में आदमी आ जाते हैं।
क्या सभी सभी राज्यों से लोग आते हैं यहाँ?
और बिल्कुल सभी राज्यों से आते हैं। और जैसे हमारे यहाँ पे दोज होती है बाबा की महीने पे, उस पर करीब करीब लाख लाख आदमी के हेरफेर में आ जाते हैं।
तो जब से ये लॉकडाउन हुआ है तो उसमें भी तो दौज आई होगी हर माह, तो उस दौज में तो मंदिर बंद रहा है।
इस दोज में मंदिर बन रहा है, इस दोज के लिए भक्तों के लिए लाइव के लिए इंतज़ाम किया था, अपनी वेबसाइट छोड़ी है उसमें लाइव दर्शन करने के लिए।
ये इस बाबा की काली खोली गुफा के जो निरा अखंड जोत जल रही है, यहाँ पर ऐसी श्रद्धा है कि हर माह की दौज को यहाँ पर बहुत बड़ा भव्य रूप में भक्तों का आगमन होता है और एक मेले का दृश्य बनता है। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, आपको अपने कैमरे के माध्यम से, ये बाबा की वो अखंड जोत है जिसको लोग बड़े श्रद्धा भाव से हजारों हजारों किलोमीटर दूर से आकर यहाँ इस अखंड जोत का दर्शन करते हैं, मन की शांति पाते हैं और अपनी मनोकामना सिद्धि के लिए दुआ मांगते हैं। और एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, काली खोली वाले बाबा का नाम शायद ही कोई हिंदुस्तान का व्यक्ति ऐसा होगा जिसके जहन में ना आता हो। मुकेश गुप्ता, काली खोली मंदिर राजस्थान समाचार 24 news चैनल एक बार फिर आपके सामने लेकर हाजिर हूँ और मैं अपने कैमरे के माध्यम से वो अलौकिक दिव्य दृश्य, दिव्य चीज आपको दर्शन कराऊंगा, जहां हर महीने की दौज को काली खोली धाम बाबा मोहन राम के द्वार हजारों की तादाद में श्रद्धालु आते हैं। यह वह काली खोली धाम है जहां बाबा इस काली खोली में समाधि ली थी बाबा ने और यहाँ इसमें एकदम अदृश्य हो गए थे। और बाबा का इतना अलौकिक धाम है और यहाँ इस धाम से जुड़े हुए बहुत ही प्रमुख सेवादार मेरे साथ जुड़ चुके हैं और मैं उनसे इस खोली के बारे में चंद शब्दों में उन्हीं के मुख से एक बात आपसे कहलवाऊंगा। आप बताएंगे इस काली खोली में बाबा किस तरह से अंदर समाये थे? कुछ प्रचलित है?
इसमें क्या है कि बाबा को बाबा ने इसमें दर्शन दिए थे और इसमें जैसे जैसे नंदू को दर्शन दिए थे बाबा ने इसमें, और इसकी लंबी स्टोरी है वैसे तो। तो जैसे नंदू बाहर निकलते रहे और गुफा धीरे धीरे बंद होती चली गई, खाली इसका मुंह रह गया है, बाकी पूरी गुफा बंद हो चुकी है इसकी। और यहाँ क्या है कि जो सच्चे मन से जो बाबा के श्रद्धालु जो आते हैं, उनकी सबों की मनोकामना पूर्ण होती है। ये मैंने खुद ने देखा हुआ भी है। मैंने ऐसे ऐसे आदमी देखे हैं जो निपट अंधे आए हैं और यहाँ बाबा के यहाँ पे उन्होंने मन से तपस्या की है और वो पूर्ण संपूर्ण खो होके गए हैं।
मतलब कोई भी श्रद्धालु आए, अगर अंतरात्मा से, अंतर्भाव से अगर अपनी मनोकामना मांगे तो यहाँ पूर्ण होती है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पूर्ण होती है। ये मैंने ये मैंने खुद ने देखा हुआ है।
ये कौन, ये कौन, काली खोली कौन से जिले में आती है, कौन से राज्य में आती
ये अलवर ज़िले में आती है, राजस्थान ज़िले राजस्थान में वो पड़ती है, ये अलवर ज़िले में आती है। और ये हरियाणा और राजस्थान के बॉर्डर पे पड़ता है भिवाड़ी, उसमें मिलकपुर गांव पड़ता है, वहाँ जहाँ पे नंदू ने तपस्या की थी और यहाँ आके मोहन बाबा ने उनको दर्शन दिए थे। तो अपना मंदिर है जो,
है? भक्त, भक्त नंदू ने यहाँ इस स्थान पर तपस्या की, बाबा मोहन राम ने आकर यहाँ दर्शन दिए और उसी के बाद ये काली खोली का यहाँ से सारा कथा शुरू हुई। क्या है इस कथा के बारे में? और
इस कथा के बारे में तो लंबा है। तो यहाँ पे क्या है कि जो अपने मिलकपुर गांव में मंदिर है, वहाँ पे बाबा ने नंदू ने गांव को जो जिनको जो कष्ट होता था, जो बीमारी होती थी, वहाँ पूजा करने आते थे, तो उनकी वहाँ पे मनोकामनाएं पूर्ण करते थे। उसके बाद में यहाँ आके ज्योति में जैसे घी डालते थे, जिसके जो कष्ट शरीर के हैं या किसी भी चीज़ के हैं, वो सबके ख़त्म हो जाते थे। ये काफ़ी दिन से ये चीज़ें चलती आ रही है। जैसे मैंने
मतलब जो ज्योति में घी डालना एक सबसे बड़ी प्रथा है।
हाँ, सबसे बड़ी प्रथा है इसमें ज्योति में घी डालो, जैसी जिसकी जो श्रद्धा है, जैसे प्रसाद की श्रद्धा है, किसी भी चीज़ की जो श्रद्धा है, वो अपने जैसे मनोकामना जिसकी
जैसे अब अभी अभी तो यहाँ लॉकडाउन बंद है, अभी तो यहाँ सामूहिक भक्तजनों का प्रवेश वर्जित है। जब ये लॉकडाउन हट जाएगा, मंदिर खुलेगा, तो क्या भक्तजन यहाँ ज्योति तक आते हैं?
नहीं, ज्योति तक नहीं आते बाबा, ज्योति वहाँ लग जाती है।
बाहर।
बिल्कुल आपने यह सही सुना, जो ये मंदिर के रखरखाव करने वाले एक यहाँ जिम्मेदार व्यक्ति हैं और ये baba की पवित्र ज्योति है। एक बार मैं फिर कैमरा के माध्यम से आपको दिखाऊंगा। इससे बड़ा दर्शन शायद ही किसी भक्त के मन में आएगा कि यह हम बिल्कुल उस लॉकडाउन के दौरान baba की ज्योति का दर्शन करा रहे हैं। और ये काली खोली वाले baba के मंदिर का एक अनूठा संगम है और ये baba की काली खोली वाला मंदिर बोला जाता है। और यहाँ पर हज़ारों की तादाद में दर्शनार्थी यहाँ अपनी मन्नत मांगने पहुँचते हैं। किसी के मन में किसी भी प्रकार का कोई श्रद्धा भाव हो, अगर वो अंतर्भाव से baba के दर्शन करता है तो लाजमी यहाँ के लोगों के अनुसार उसकी मनोकामना शीघ्र पूरी होती है। मुकेश गुप्ता, समाचार 24, काली खोली, राजस्थान।
खबर के अंत में baba की दिव्य ज्योति के दर्शन करते हुए विदाई लेते हैं। बने रहिए Aaj Ka Mudda के साथ।